हलो विनर्स किसे है आप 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 सब अच्छी है आप सब कस्वागत है आपके चैनल विनूश स्पेस पर आज मैं एक वापस एक टैक्निक लेके आई हूँ, एक स्टोरी के माद्यम से राई हूँ और स्टोरी क्यों पताना जरूरी होता है क्योंकि किसी और का सकस्स देख के आपको भरुसा आता है कि अगर वो कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ अगर उसका manifestation हो सकता है तो मेरा भी हो सकता है Actually, law of traction की एक टक्निक है इस पे story है, story area है और इस story है, Neval Baud Yard की टेक्निक पे आधारित है और उसकी ही पुकसे है तो मैंने शुरुआत में जब इस उस्टोरी को पढ़ा तो मैं खुद ही शौप थी कि how it is possible कि कैसे संभग है कि पीना किस जिसे अपने मेरा टाइटल देख लिया होगा कि पीना काम किये आपको permanent lifelong आपका income जितनी आपने सोचिये उससे दसगुना जादा मिल जाए कैसे possible है तो आपके खर्चे उससे भी दसगुना आपकी luxurious life आप जी रहे लग जाओ कि पीना काम किये कैसे possible है तो मैं कुछ शौक में थी कि हाँ ऐसा भी होता है और फिर ये स्टोरी मैंने पूरा पढ़ा उसको visualize करना start किया मैंने मेरे life में apply करना चीज़ पे start किया जो छोटे manifestations थे मैं start है आपको भी बोलूँगी सबसे पहले अपनी छोट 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 छीज़ों को manifest करना start की सिए जब छोट छोट छीज़ों मैनिफेस्ट होती है तो इसली हो जाती है तो आपका भरुपसा पढ़ता है जो टेक्निक है उसके उपर ठीक है तो स्टोरी इस प्रकार है एक महिला है महिला की एस है 55 उसका नाम है लुसी लुसी की एस 55 है उसका अपना कोई भी रेलेटिव नहीं है उसका इंकम का कोई सोर्स नहीं है उसके पास अप एस उसकी 55 हो चुकी है तो इस वक्त उसको जो लाइफ चाहिए वो लाइफ उसके पास नहीं है इसको प्रह प्राइब करने तो यह से लिश्म of children प्राइब कर दो दो कि दो को सपर माइन रहति थे पार में धायाते है उसमें वो एक टेक्निक बताते है। विजुलाइजेस्न की टेक्निक है। ट॔ जैसा जैसा उन्होंने पताया है लोगरान ने उसमें वो उसको follow qona करना स्टाट कृती हैं। सुह घर पे आती हैं अपनी पुरा wish list मनाती है कि उसको अपनी लाइफ में तो किया चीज़े शाहिए उसकी विजनिस बहात रम्डी हो जाती है और उसके पास ताइंक कम है क्योंकि उसके इस्पहत हो चुकी है तो बहुत कुछ करना है और उसके पास एक्सपीरियंस भी नहीं है जॉब का कोई बिजनस करना है लिखती है अब जब उसको विजलाइस करना है तो उसकी विजलाइस का वो कैसे तैयार करे या कैसे याद करे चीजों को इतनी लंबी लिस्ट है उसकी लिस्ट चारपा चीजे नहीं है जिसको कि आके खोलो बिना आके खोल के देखे उसको याद हो जाए अब आके खोले की इसके लिस्ट को क्योंकि लिस्ट उसकी बाहत लंदी है। उसमें सब छोती से लिए बड़ी से लिखते हैं, जो जो उसको चाहिए। वेन इट विल कम टूमी क्या होगा जब ही मेरे पास आएगा वो कितना सर्प्राइज होके उस चीज को फील करती है कि वो सब उसके पास है इतना सर्प्राइज होती है उसमें वो चीज वो बोलती है पुरा फील करती है कि उसके पास है तो जब ऐसा करती है वो और वो एक दिन के लिए नहीं करती है इस टेक्निक को उसको फॉलो करना है जैसे कि मैं पुछी कोई भी टेक्निक अमने इंटेट इसे पहले बंद मत किजिएगा और उसका जो मैनिफेस्टेशन होता है इस स्टोरी में वो 16 देस के बाद होता है 60 देस दो महीने कांटीनू उस ट्रस्ट उस ब सब मेरे पास है और उसके साथ वो एकदम जैसे बोलते हैं कि आस्रेश चकीत हो जाना और बहुत खुश हो जाना उस फीलिंग में जाके वो उसको सरफ विजुलाइज करती है जैसे बताया किया है सोने से पहले विजुलाइज करना है वैसे वो का देनों डो महीने तक करती रहती है जैकिन उसके जिंदगी में कुछ चेंजस नहीं आती है इन डो महीनों में कोई भी चेंजस नहीं जैसे उसकी लाइफ चल रही है वैसी ही चल रही है लेकिन वो डीमोटिवेट नहीं होती है वैसे ही करती रहती है ठीक है फिर की एक दिन उसको उसका एक फ्रेंड बारे में बताती है जो जो उसको नियॉक के बारे में पता था अब वो फ्रेंड भी उससे मिलके चला जता है यह अपनी लाइप में फिर से बिजी है अपना परिस्च्वन करती है आपनी देली अक्किवटी जो और कर रही है पड़ उसकी छेंज़ में अभी की चंज़ूत मुँआ है अभी दो महिने होने को आजब ही लेकिन उसкими हैं अपना ट्रस्ट नहीं χोडा है, बलीव नहींच चोडा है और टेक्निक को फारो करना नहीं जोड़ा करती रहती है एक दिन अचानक उसके घर पर एक लैटर आता है और लैटर उपन करके देखती है तो उसके अंदर चेक निकलता है जो कि 25,000 डालर का है और वो जो चेक होता है वो उसके पेस फ्रेंड ने बेजा होता है जो कि अल्री यूर्ट में था जब यह जो फ्र जब यह इनसान जाके उस इनसान से भी आप वाले इनसान से मिलता है कि जो इसका अल्री पहले का बेस फ्रेंड था टॉम जो किसी कारण वर्सिल का कैनेक्शन तूट चुका था तब यह टॉम भी एक नॉर्मल परसन था लेकिन आज टॉम बहुत रिच मैन बन चुका है और उसके बहुत सारे factories, Companies जलती है तो जब वो उसके बारे में बताता है कि मैं दो उसी नाम के एक लेडी से मिला था था थोड़े दिन पहले अब उसकी condition ऐसी है कि उसके पास income का भी source नहीं है और उसकी age तो टॉम को पहले ही पता थी कि कितनी होगी तो वो टॉम जो है टॉम उ आपको एक चेक भेजा करेगी जो की मेरा friendship token समझीए जो भी समझीए कि हम friends थे हम family थे हम ऐसे में family member आपकी help करना चाहता हूं तो जब वो देखती है तो खुद surprise हो सकती है कि उसने भी नहीं सोचा था तो इस टेकनिक को follow तो कर रही है उसको इतनी सारी चीजें चाहिए लेकिन वो आएंगी कहां से पैसा कहां से आएगा कि को इस zone में गई ही नहीं उसने कभी सोचा ही नहीं कि कब होगा कैसे होगा तो ज नाम का चेक अपने employees को बोल देता है अपने CEO को कि उसको हमेशा भेजना है तो वो उनको भेजते रहते हैं तो खुद उस स्टोरी में लिखती है कि मैं इतनी surprise थी उसे भी नहीं पता था कि बीना जॉब किये बीना business किये भी एक luxurious life जीज आ सकती है तो moral of the story यह नहीं है कि आएगा और आपको चेक दे जाएगा यह बिल्कुल भी नहीं है moral of the story यह है कि उस लेडी ने कैसे होगा कब होगा पे ना जाके सिर्फ होगा पे ही concentrate किया और एक trust रखा 60 days तक continue किसी एक चीज को करना होगा नहीं होगा का भी पता नहीं है सिर्फ करना है तो कर रहे हैं सिर्फ इस zone में जाके करना बहुत बड़ी बात होती है और यहीं वो बात है जिसमें success होती है तो इस story का जो moral वहीं है जिस technique को follow कर रहे हो उसको continue करो और एक trust के साथ करो कि होगा ही होगा एक daily ritual बना के कीज ठीक है कब होगा क्यूं होगा कैसे होगा इस पर मत चाहिएगा और कब कैसे कितना होगा आपको भी नहीं पता पड़ेगा जब आप एक innocent बच्चे की तरह उस universe से चीजे मांगते हैं तो फिर वो एक जैसे grand parents में होते हैं एक toffee मांगे तो बहुत बड़ा chocolate लाके देते हैं व तो इस स्टोरी से यही आपको सीखना है जिस भी रिच्वल को फॉलो कर रहे हूँ जिस भी टेक्निक को फॉलो कर रहे हूँ ड्रस्ट के साथ कीजिए at least 90 देस तक कीजिए 90 देस तक आपको continue करनी है मुझे पता है किसी को भी 90 देस तक करने की सुरत नहीं पड़ती है उससे पहले भी सिजे मैनिफेस्ट मुने लगती है अगर आपने ट्रस्ट कहीं नहीं चला जाएगा एक और वीडियो ला रहे हूँ जिसमें मुझे आपको बताना होगा कि युनिवर्स आपका टेस्ट भी लेता है इस लेडी का भी टेस्ट लिया होगा जो इसने नहीं बताया है तो उस टेस्ट को कैसे पास करना है अगर आपने उस टेस्ट को क्वालिफाई किया तो चीजी आपको मिलती ही मिलती है जस्ट इस वीडियो के पार नेक्स वीडियो मेरा उसी टॉपिक प्यारा है कि कोई पीचिस देने से पहले लॉग अफट्रेक्शन में भी टेस्ट होते हैं हमारे सिर्फ उसको पास करना ज़रूरी है ठीक तो इसका ठीक जस्ट नेक्स वीडियो गई है यूनिवर्स के टेस्ट को कैसे पास करें और उसका क्या साइन होता है कि अपनी चीजों को मैंनिफेस्ट करने के लिए थैंक्यू यहां तक बने रहने के लिए मेरा साथ देने के लिए थोड़ी भी अच्छी लगी हो कुछ भी आपको इंसाइट मिली हो कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब को जरूर करके जाएगा और शेर कीजिएगा उन लोगों के साथ जो अपनी जिन्दिगी में तोड़ा भी मोटिवेशन नहीं बच सिर्फ आपने अंदर साथ के देखने की जरूरत है थैंक यू यहां तब बने नहीं के लिए दिल से धन्यवाद